Audio Jungle. Audio Jungle.
Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So friends, जैसा कि आप देख सकते हैं मैं एक और staff nurse की भर्ती की नोटिफिकेशन के साथ यहां पर आ गया हूं। यहां पर आप देख सकते हैं नेम ऑफ the post दिया हुआ है, staff nurse grade two की ये वैकेंसी है और यहाँ पर ज़बरदस्त संख्या में यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है। बहुत ही ज़बरदस्त पद है, छः हज़ार प्लस यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है, तो बहुत ही ज़बरदस्त वैकेंसी है। तो पूरी अपडेट हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं, तो चलते हैं डायरेक्टली अपडेट की तरफ। इसमें आपको बताएंगे कि नोटिफिकेशन कहाँ से जारी की गई है, एग्जैक्ट नंबर ऑफ पोस्ट कितनी है, कैटेगरी वाइज यहाँ पर आपको दिखाएंगे कि वैकेंसी कितनी है और कब तक आपको ये अप्लाई कर देना है, कब तक इसकी लास्ट डेट है, इन सब की जानकारी आपको हम इस वीडियो में प्रोवाइड करेंगे। तो चलते हैं अपडेट की तरफ। तो सबसे पहले यहाँ पर अगर हम बात कर लें वैकेंसी टेबल की ही, तो सबसे पहले वैकेंसी टेबल यहाँ पर आप देख रहे हैं। इसमें आप देख सकते हैं पूरी कैटेगरी वाइज और आ, आपका क्वालिफिकेशन वाइज यहाँ पे वैकेंसी की डिटेल आपको दी गई है, जिसमें कि आप देख सकते हैं यहाँ पे पोस्ट नेम दिया गया है। फिर इधर आप देख सकते हैं जेंडर यानी कि कैटेगरी दी गई है, U R, S C, S T, O B C, O B C A, O B C B, P W D और टोटल वैकेंसी कितनी है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें बेसिक बी एस सी नर्सिंग की, अगर बी एस सी नर्सिंग आपने कर रखा है तो उसकी फीमेल कैंडिडेट्स की कितनी सीट्स हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं छः सौ चौवन पद यहाँ पर रहने वाले हैं। You are में, एस सी में आठ सौ बारह, एस टी में दो सौ अड़तालीस, ओ बी सी ए में चार सौ सोलह, ओ बी सी बी में एक सौ इकतीस पद और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स के यहाँ पर आपके बारह पद रहने वाले हैं, बयालीस सॉरी फोर्टी टू पद रहने वाले, टोटल दो हज़ार तीन सौ तीन पद रहेंगे। इसी तरह से पोस्ट बेसिक बी एस सी अगर आपने किया है यानी फीमेल कैंडिडेट्स ने, तो उनके लिए you are में सिक्सटी सेवन, एस सी में फिफ्टी सेवन, एस टी में सिक्सटीन, ओ बी सी ए में ट्वेंटी एट, ओ बी सी बी में इलेवन और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स के लिए दो पोस्ट यहाँ पर टोटल एक पद रहेंगे पोस्ट बेसिक बी एस सी के एक सौ इक्यासी यानी वन एट्टी वन पद यहाँ पे रहने वाले हैं। G N M female candidates की बात करें तो G N M female candidates में यहाँ पे आप देख सकते हैं you are में ग्यारह सौ अट्ठावन यानी एक हज़ार एक सौ अट्ठावन पद हैं, एस सी के लिए एक हज़ार तेरह पद हैं, एस टी के लिए दो सौ चौवन पद रहेंगे, ओ बी सी ए पाँच सौ चौबीस, ओ बी सी बी एक सौ छप्पन और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स के लिए सेवेंटी एट, टोटल तीन हज़ार एक सौ तिरासी पद जो हैं G N M female candidates के लिए यहाँ पर रखे गए हैं। फिर G N M male candidates के लिए भी यहाँ पे वैकेंसी है, जिसमें कि आप देख सकते हैं एक सौ उनतीस you are में, एक सौ इकसठ एस सी एस टी में forty two, O B C A sixty seven, O B C B nineteen, P W D seven, total four twenty five post यहाँ पे रखी गई हैं G N M male candidates के लिए। तो ये तो हो गई वैकेंसी की डिटेल। अब अगर बात करें क्वालिफिकेशन की, तो क्वालिफिकेशन यहीं से क्लियर हो जा रहा है कि अगर आपने बी एस सी नर्सिंग किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, या फिर post basic B S C nursing यानी पी बी बी एस सी किया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ये ओनली फॉर फीमेल कैंडिडेट्स यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं अगर आपने बी एस सी या पोस्ट बेसिक बी एस सी कर रखा है। जी एन एम और जिन भी कैंडिडेट ने किया है, जी एन एम किया है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। जी एन एम में मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट्स यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं और उनकी वैकेंसी वैकेंसी यहाँ पे दी गई, कितनी कितनी पोस्ट यहाँ पे रहने वाली है कैटेगरी वाइज और कोर्स वाइज। तो यहाँ पे पूरी डिटेल आपको वैकेंसी की मिल चुकी है। अब देखते हैं वैकेंसी कहाँ से जारी की गई है। तो सबसे पहले ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया है Government of West Bengal, West Bengal Health Recruitment Board की तरफ से वैकेंसी निकाल दी गई है। तो ये प्रेस Notification यहाँ पर आई है और यहाँ पे आप डेट दे सकते हैं दो दिसंबर दो हज़ार बाईस, यानी कि दो बारह दो हज़ार बाईस की अपडेट है। और ये मेमोरेंडम यहाँ पे निकाल दिया गया, Notification नंबर आप दे सकते हैं यहाँ पे दिया गया है। तो ये प्रेस Notification है, notice for the recruitment to the post of staff nurse staff nurse grade second की ये वैकेंसी रहने वाली है। यहाँ पे देख सकते हैं दिया गया है the West Bengal Health Recruitment Board invites online application from eligible candidates for recruitment to six zero nine two, यानी कि sixty thousand sixty thousand six thousand ninety two post यहाँ पर रहेंगी। यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक, सिक्सटी नहीं six thousand six thousand ninety two post यहाँ पे staff nurse की रहने वाली है। तो जैसा कि अभी आपको मैंने बताया कितनी नंबर ऑफ पोस्ट छः हज़ार प्लस बताए थे, तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं छः हज़ार बानवे पद इस वैकेंसी में निकाले गए हैं। तो बहुत ही ज़बरदस्त संख्या में वैकेंसी आ गई है। अब यहाँ पे ऑनलाइन आपका रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट होगा, तो यहाँ पे लिखा हुआ है online registration and submission of application will be allowed on website between नौ बारह दो हज़ार बाईस दस ए एम टू तेईस बारह दो हज़ार बाईस टू पी एम। तो नौ बारह दो हज़ार बाईस यानी नौ दिसंबर से आपका आवेदन स्टार्ट होगा और इसकी लास्ट डेट आपकी तेईस दिसंबर यहाँ पे रहने वाली है। तो नौ दिसंबर से तेईस दिसंबर के बीच आपको अप्लाई करना है। तो ये प्रेस Notification है, इसकी डिटेल Notification भी यहाँ पे जारी नहीं की गई है। जैसे ही इसकी डिटेल Notification आएगी वो भी आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर दी जाएगी और बहुत ही जल्द आपकी ये डिटेल Notification आ जाएगी। आठ या नौ तारीख में हर हाल में आपकी डिटेल Notification आ जाएगी। तो नौ तारीख में तो आनी ही आनी है, हो सकता है एक दो दिन पहले भी इसकी डिटेल Notification जारी कर दी जाएगी। फिर यहाँ पे लिखा हुआ है details of eligibility, scale of pay, other conditions, advertisement E T C will be available in West Bengal Recruitment Board website. यहाँ पे दे दी गई है W W dot W B H R B dot in in advertisement section wide advertisement number R oblique staff nurse grade second basic and post basic B S C nursing, ये पूरा एडवर्टीजमेंट नंबर दिया गया है। तो इसमें जो आपको बताया गया है कि एलिजिबिलिटी से रिलेटेड यानी क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है और एक्सपीरियंस वगैरह कुछ मांगा गया नहीं मांगा गया, स्केल ऑफ पे यानी कि सैलरी क्या रहेगी और अदर कंडीशंस क्या रहेंगी इस इस एडवर्टीजमेंट की, वो आपकी जल्द ही जब जारी अभी जारी नहीं की गई जल्द ही उसको भी जारी कर दिया जाएगा। तो नौ तारीख को आपका हर हाल में यहाँ पे नोटिफिकेशन ऑफिशियली डिटेल आ जाएगा। तो जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी जाएगी। सो फ्रेंड्स, ये पूरी अपडेट मैंने इस वीडियो में यहाँ पे कवर कर दी है। तो I hope ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।